बॉर्डिंग आईज कैसे हो आप सब आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे मैं हुसरी और सवगात है आपको स्री की दुनिया में आज मैं आपके साथ शेयर करूगी डिप क्लिन रूटिन आई होप आपको पसंद आएगा ये वीडियो तो प्लीज गाईज सपोर्ट करन वाप तो मेरे हस्बंद जाने के बाद ही में रूट को क्लीन करती हो अधसे में सबसे पहले घर का ओन नाड और फैन वगड़ा जो भी है उसको अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ प्रोजी इं करते हैं घर को फिर भी तोड़ा सा धूल मिटि रह जाते हैं तो मैं डेली वैसे क्लिन कर लीति हुँ रिप जैसे मुझे दिकत ना हूँ तिसलिए में पहले जारु की मदर्स से जूल वगड़ा जो भी रहते हैं धूल वगड़ा उसको क्लीन कर लेति हूर फिर नीचे की तरब जो भी धूल मिटी गीरता है उसको जारु लगागे कि इसके बाद में एक सुका टवल से मेरे पंखा को क्लीन कर लेती हूँ कि मेरा फैन चालू रहता है अभी इदर तो हलकल का कर्मी है तो चालू रहता है और मेरा कोई चीमनी नहीं है तो किचन में जितना भी खाना बनाती हूँ पुरा वेड्रू अंदर जब पंखा चालू र राघ्र करें होँ क्योंकि तो मेरा काच्छा तो फोड़ा सा गंदा ज्याद ही होता है बाध्ये खा में पादे जिक्रिक And שמal Rोव s square चीजे बादी बिट्वराम डें इस पवान चालू यह मेरे सब्वल फोके बिलिन करने है मैं साथ को मेरे माट वेट के उपर रग दीथे देते हैं तो हम जाने के बाद मैं घर को क्लीन करती हूं तो बेर इस वेड यह जोटकी काम बेड लात को में इसको बढ़ा करके सोते है और सुवे फेर इसको सोफा करके में रख देती हूँ इसमें क्या होता है जगा भी बच जते और देखने भी अच्छा लगता है तो अब मैं इसको कोई कर रहे हूँ छोटा घर के रखती हूँ उपर मैं एक चातर बिछा देती हूँ तो इस तरह से नॉर्मार बला जो चातर करती हूँ ऐसे तो मेरे पास सोफा का कवर है लेकिन मैं उसको ज्यादा यूज नहीं करती हूँ कोई और तो यह घर के लिए ना अच्छा है क्योंकि कोई सो भी सकते ना नॉर्मार बला चातर पर तो यह पूरा दिन में इस तरह से चातर रखती हूँ रात को सोने के लिए चातर रखती हूँ जो अभी उठाके लेके गई उसको दो लेती हूँ तो रात तक वह सूप जाते है तो इसको पर जो भी कुशन वगड़ा है स्थासे में सेट कर देती हूँ फिर से नीचे की तरफ आके थोड़ा सा झाड़ो पोचा लगा देंगे इस मेना हाथ से क्लीन क कर लेती हूँ उसके पाद पूरा जो मेरा रूम है उसको क्लीन करते हो तो क्या होता है इस तो अच्छे से साप हो जाते है और हाथ से करने से चादा क्लीन लगता है मुझे हूँ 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 हुआ हुआ है कि टाइम लग जाता है मुझे घर को क्लीन करने में तो हो गया है मेरा पोचा लगा कि अब इधर चोटा सा मैट में विचा देatar हु हुआ उसके बाद बेट को क्लीन करते हो तो सुका टावल से बेट को भी एक पर पोचा लगा लेती हो इस तरह से तो उसमें जो भी धूल मिट वह भी निकल जाएगा और क्लीन हो जाएगा मुझे लागने के पार्ट में आजाएगा मेरे कुमी टेले विशसका कपड़ा है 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 कि अूद ऑन कि फगị शहीं थान नंता हि ways कि अधने हले कि अटजर ही the शुष के लिएWhat क कि अधनेक तोमिछ गाँ распीज हुआ क 한 प अले सबने तessed suspected इभर को ज्मा ट७र के अच्ueर लंग समस्य गगा में बुद सबस्द्द्द्ई जो आप से नहीं समय होगा है जो जाते हैं, पर अपसे नहीं होगा है, मुझे तो लगता है इस में इससाइश भी हो जाते हैं, I hope आप समझ जाएंगे कि लओ टुटुआ राइब है झाल झाल कपड़ा तो के कपड़ी हो चुका है तो आभी में इसको भाठ दोड़ाशा में शुकाने के लिए बाहर दे दूगी और दोड़ा पाणी भी गिर जाएगा तो आखी फिर अंदर शुखाऊं की तो गाइस के लगें हो चुका है ट्रू और कपड़ा उसके पाद में नाहाने लगाया है तो मैंने और टूड़ा साना आती हूँ तो आज और नहाने के बाद में जटना पी पुजा करने उसके बाद ले लगए और जिस दिन मेरा बाल धोना नहीं रहता है उस दिन में सुभी कर लेती हूँ और उसके बाद फिर इसाब काम करती हूँ तो डेली रूटिन में कभी-कभी दर उधर हो जाता है तो कैसे लगा मेरा यह डिप क्लीन रूटिन अगर पसंद आए तो प्लीज गाइस एक लाइक कर करना और सब्सक्राइब करना और बिल बटन के साथ करना तो नोटिफिकेशन जल्दी पहुचेगा तो फिर में त्यू नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई टिक्यार और सब लोग हस्ते रहिए सुस्त रहिए खुस रहिए बाबाई